Hello friends, BS technical में आपका स्वागत है। मेरा नाम है बालेंद्र सिंह। दोस्तों, आज की video में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपके पास एचपी का लैपटॉप है, उसमें अगर आप windows 7 8 10 जो भी इंस्टॉल करना चाहते हैं तो उसको इंस्टॉल कैसे करें और bios की सेटिंग कैसे करें और बूट मेन्यू उसका कैसे सेट करें। तो दोस्तों, जैसे मेरे पास है windows 10 की बूटेबल पेन ड्राइव है, सबसे पहले मैं इसको लगा देता हूँ और लैपटॉप का पावर ऑन करके आप एफ टेन प्रेस करेंगे तो bios में जाएंगे। फिर उसके बाद आपको bios की सेटिंग कर लेनी है एक बार। उसके बाद आपको जाना है सिस्टम कॉन्फ़िगरेशन पे और सबसे नीचे ऑप्शन है बूट ऑप्शंस पे जाना है, उस पर एंटर कर देंगे आप। और इसके बाद आपको जाना है लेगसी सपोर्ट पे। ये आपका डिसेबल होगा तो इसको आप इनेबल कर देना, जैसे कि इसमें डिसेबल है, इसको मैंने इनेबल कर दिया है। इसके बाद आपको सेलेक्ट करना है USB डिस्क, जो भी आपने पेन ड्राइव लगाई है वहाँ पे शो हो रही होगी तो आप उसको सेलेक्ट कर देंगे और इसको आपको सबसे ऊपर लाना है। उसके लिए आप एफ सिक्स प्रेस करेंगे तो ये ऊपर आ जाएगा और नीचे भी आपको ये कर देना है। अगर ये USB नीचे सेलेक्ट होगा तो आपको एफ सिक्स से उसको ऊपर लाना है और एफ टेन से सब कुछ ये आपको सेव कर देना है ये, और यस कर देना है। और इसके बाद आपको F nine press, nine press कर, एफ नाइन प्रेस करेंगे आप तो ऐसा आपको ऑप्शन खुल जाएगा। इसमें जैसे कि आपकी USB पेन ड्राइव दिखा रहा है, इस पर आपको कर, सेलेक्ट कर लेना है और एंटर कर देना है। इसके बाद आपकी बूटिंग शुरू हो जाएगी। जैसे ये बूटिंग शुरू हो गई और आपको जो भी विंडोज़ 32, 64 जो भी आपको डालना है वो आप सेलेक्ट कर लीजिए, एंटर कर दीजिए। ये windows 10 की इंस्टॉलेशन शुरू हो गई। तो दोस्तों, जैसे कि आज की video में मैंने आपको बताया कि अगर आपके पास एचपी का लैपटॉप है तो उसकी bios की सेटिंग कैसे करनी है, उसको बूट कैसे करना है, ये दोनों चीज़ें मैंने आपको बताई। तो दोस्तों, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। Thank you दोस्तों।